हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। काफ़ी अच्छी vacancy की बात करने वाले हैं, जहां पर कोई भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की vacancy आई है, परमानेंट job रहेगी। 17,727 vacancy जो है आपकी जारी की गई है। ये काफ़ी जो है अच्छा चांस रहेगा, जो भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक रहेंगे। डिटेल में जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में दी जाएगी, कैसे जो है आवेदन करना है। आवेदन शुल्क भी जो है ज़्यादा नहीं है, मात्र हंड्रेड रुपीज़ है, और जिसमें एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और वुमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है। ठीक है, बाकी जनरल कैंडिडेट और ओबीसी इनकी जो है केवल हंड्रेड रुपीज है, जिसमें महिलाओं की तो आपको बता ही दी, किसी भी कैटेगरी की है, कोई भी फीस नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है पीडीएफ फाइल काफी जो है बड़ी है, कुछ जो इम्पोर्टेंट जो कि आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले आपको जानकारी होनी चाहिए, वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ठीक है, दोबारा से बता देती हूँ, परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की job रहेगी। सबसे पहले जो है आप यहाँ देखें वैकेंसीज एंड रिजर्वेशन। रिजर्वेशन जो है जो भी आरक्षित वर्ग हैं उनको मिलेगा, चाहे वह आयु में कहें। There are approx 1700 727 vacancies, सत्रह हजार सात सौ सत्ताईस के लगभग जो है vacancies जारी की गई हैं। और इनमें जो है ग्रुप बी, सी इनकी vacancy है, ग्रुप ए की vacancy नहीं है, तो हायर क्वालिफिकेशन जो है नहीं मांगी गई है। और कुछ एक आध पोस्ट ऐसी है जहां पर क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन से अधिक है, उनकी हम बात नहीं करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे केवल ग्रेजुएट पास कैंडिडेट जहां आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं स्टार्टिंग date क्या रहेगी, एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने की last date क्या है, वो सारी चीजें समझेंगे। 109 पेजेस की ये पीडीएफ फाइल है। डिटेल ऑफ पोस्ट की यदि हम बात करें तो पे लेवल सेवन 44,900 बेसिक पे से लेकर वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड तक जो है यहाँ पर सैलरी रहेगी। ग्रुप बी की पोस्ट है। उसके बाद पे लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग जो है इस ये भी जो है ग्रुप बी की पोस्ट है, थर्टी फाइव थाउजेंड से अधिक जो है बेसिक पे ही रहेगी, यानी ये जो है आपकी सैलरी सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी फाइव थाउजेंड से अधिक आपकी बनेगी। पे लेवल फाइव के अकॉर्डिंग ग्रुप सी की जो है पोस्ट रहेगी। नेक्स्ट जो है ग्रुप सी के अंतर्गत ही पे लेवल फोर के अकॉर्डिंग यहां पर आपकी सैलरी रखी गई है। ठीक है, vacancy जारी की गई है एसएससी की तरफ से, भारत सरकार कार्मिक लोक शिकायत तथा पेंशन मंत्रालय, कर्मचारी चयन आयोग।
तो यहाँ देखिए नोटिस में combined graduate level examination 2024 यानी कि ग्रेजुएट पास कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। जो लास्ट ईयर जिनका ग्रेजुएशन चल रहा है और आपके result आने से पहले आपकी ग्रेजुएशन complete हो जाती है, आपके हाथ में मार्कशीट आ जाती है, तो वो कैंडिडेट भी जो है आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ज्यादा चार्जेस भी नहीं है, मात्र सौ रुपए ही हैं जनरल कैटेगरी के, तो आवेदन करने में कोई बुराई नहीं है। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो 24 जून से स्टार्ट हो चुके हैं और 24 जुलाई 2024 तक रहेंगे। last date जो है 24 जुलाई 2024, last date online payment की 25 जुलाई है। अगर कोई मिस्टेक हो जाती है एप्लीकेशन फॉर्म में तो 10 अगस्त से 11 अगस्त दो date हैं करेक्शन की। इसमें जो है सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो काफी अच्छी जो है job है, सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट job है। सैलरी भी आप देख रहे थे कि बेसिक पे ही जो है आप लोगों का 44,000 ग्रुप बी के अंतर्गत है, तो सैलरी काफी अच्छी जाएगी। आगे चल के जो है आपकी सैलरी जो है कम से कम 80,000 1 लाख तक जो है आपकी जाने वाली है। टीयर वन एग्जाम आपका सितंबर अक्टूबर मंथ में होगा और टीयर टू एग्जाम ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहेंगे, ये दिसंबर में होगा, ठीक है। अब जो है पोस्ट देख लेते हैं ग्रुप बी के अंतर्गत कौन सी पोस्ट है। एज लिमिट जो है वो अधिकतम 30 वर्ष है। आयु सीमा में छूट बिल्कुल आप लोगों को दी ही जाएगी, जो भी आरक्षित वर्ग है। अभी कितना जो है दिया जाएगा वो अभी देखेंगे। Assistant section officer group B के अंतर्गत पोस्ट है। उसके बाद जो है अलग-अलग डिपार्टमेंट है इसमें भी, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, इनमें सभी में जो है ग्रेजुएशन आपने किसी भी स्ट्रीम से किया है आप लोग apply कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है ग्रुप बी के अंतर्गत ही और भी जो है पोस्ट हैं जिसमें भी आप apply करने के इच्छुक रहेंगे वो आप यहाँ देख लेंगे। ऑडिटर ग्रुप सी के अंतर्गत और अकाउंटेंट ग्रुप सी के अंतर्गत है, इसमें अधिकतम आयु सीमा जो है 27 ईयर है, ठीक है। तो ये पोस्ट है। आयु सीमा में जो छूट है वो कितनी दी जा रही है, तो भारत में आप किसी भी राज्य के नागरिक हैं, आप लोग आवेदन बिल्कुल कर पाएँगे। एज लिमिट जो है यहाँ पर कैलकुलेट होगी 1 अगस्त 2024 को बेस रख के, ठीक है। तो इसमें जो है आप ये देख लें कि जिन कैंडिडेट का जन्म 2 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे, से लेकर 1 अगस्त 2006 इसके बीच में हुआ है। इस तरीके से आप देख लें, ठीक है। कितनी छूट है? तो एस सी एस टी को पाँच साल की है, ओबीसी को तीन साल की, पीडब्ल्यूबीडी अनरिजर्व में दस साल की है, ओबीसी को तेरह साल की है, एस सी एस टी को पंद्रह साल की है, एक्स सर्विसमैन तीन साल की, ठीक है। जो भी विडोज कैंडिडेट हैं तो उनको जो है थर्टी फाइव ईयर, ये है सामान्य वर्ग की जो महिला हैं, और एस सी एस टी अगर हैं तो चालीस वर्ष। काफी बड़ी जो है पीडीएफ फाइल है, apply करने से पहले आप लोगों को अच्छे से जो है पढ़ना रहेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि any graduate pass candidate apply कर सकते हैं। दो तीन पोस्ट ऐसी है जहां बैचलर डिग्री से अधिक जो है आपकी होनी चाहिए, इनको आप अगर छोड़ दें। ऑल अदर पोस्ट केवल बैचलर डिग्री कितनी भी परसेंटेज आपकी रही है स्नातक में, बिल्कुल आप apply कर पाएंगे, ठीक है। बाकी तीन पोस्ट ये ऐसी हैं, बैचलर से अधिक है आपका पास तो इसमें apply कर सकते हैं, ठीक है। कैसे apply करना है तो ये आप अच्छे से देख लेंगे, फिर apply करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट ऑलरेडी हो चुके हैं। फीस आप देखें केवल सौ रुपए है। Women candidate, S C S T, P W B D, ex service, कोई भी फीस नहीं है। तो इंपॉर्टेंट जो भी है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो क्या रखे जाएंगे तो वो आप देख सकते हैं, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है एप्लीकेशन फॉर्म में फिल कर लेंगे। एग्जामिनेशन जो है आपकी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन भी जो है यहाँ पर बताया है कि टीयर वन में आपके क्या पूछा जाएगा, GK, GS, maths, English tier one में। टीयर टू जो है इसमें आपके जो है वो paper one and paper two इस तरीके से रहेगा, ठीक है। अलग-अलग सब्जेक्ट अलग-अलग पोस्ट वाइज आपको देखना होगा। तो सबसे पहले जो है आप लोगों को पूरी जो है पीडीएफ फाइल पढ़नी है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है एसएससी की, और इसमें जो है नोटिस बोर्ड में आप लोगों को जून 24 2024 का, 24 जून 2024 notice of combined graduate level examination 2024, बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट ही है, दो ही दिन हुए हैं। तो इस पर जो है क्लिक करके पूरी पीडीएफ फाइल ओपन करनी है, इसको अच्छे से रीड आउट करना है और जैसा इसमें बताया गया है कैसे apply करेंगे तो स्टेप बाय स्टेप जो है फॉलो करना है, कोई मिस्टेक नहीं करनी है।
क्योंकि अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म में मिस्टेक करते हैं तो करेक्शन के लिए भी जो है फीस ली जाती है। ठीक है, तो कोई गलती करनी ही नहीं है। तो ये vacancy रही, मुझे लगा आप लोगों को बिल्कुल बतानी चाहिए जो भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट की vacancy जो है परमानेंट vacancy में जो है बिल्कुल फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो ये डिटेल में आप लोग पढ़िएगा। vacancy एसएससी की तरफ है, शॉर्ट सर्विस कमीशन की तरफ से। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.